तो आप अगर पहली क्लास को देखोगे न तो मैंने क्या कहा था कि आपके अकाउंट के अंदर दो है ब्रांच के अंदर एक क्या था हमारा एट कॉस्ट चार कुशन इसके थे कर लिए फिर एट आई पी उसके भी हमने कुशन देख लिए ज्यादा बड़ा नहीं है उसके बा हमारा है स्टॉक डेटर सिस्टम ब्रांच अकाउंट बनाएंगे और सर जब ब्रांच अकाउंट हम बनाएंगे तो इस ब्रांच अकाउंट के अंदर हम सीखेंगे कौन सा मैथर्ड कौन सा सिस्टम तो देट इस स्टॉक डेटर सिस्टम, स्टॉक डेटर सिस्टम, स्टॉक डेटर सिस्टम को बनाने के लिए आपको कुछ नंबर ओफ अकाउंट बनाना पड़ेगा, सर हम इसके अंदर कौन-कौन सा अकाउंट बनाएंगे, नंबर वन, स्टाउक अकाउंट, नंबर दो, ब्रांच अड्जस्मेंट अकाउंट, नंबर तीन, टेटर अकाउंट, नंबर चार, पैटी कैश अकाउंट, नंबर पांच, बैंक अकाउंट, तो यह मेजरली पांच अकाउंट है, जैसे पिछले वाले में करा था तो main एक ही account था और हो सकता था 2 भी बन जाए हो सकता था 3 भी बन जाए हो सकता था 5 भी बन जाए यहाँ पर main रहने वाला है हमारा यह दो यह तो बनेगा ही बनेगा अब हो सकता है कि बागी के यह helping account हमारे बन भी सकते हैं और नहीं भी बन सकते जो debtor system किया था और जो stock debtor system कर रहे हैं दोनों में profit same ही आता है ठीक है न? तो एक बार फटा फट से हम format start करते हैं सर यह actual में है क्या format के बाद जब हम question देखेंगे तो actual हमें position समझ में आने लगेगा कि है क्या चीज़ी है तो सर एक सबसे पहले stock account और यह ना ऐसा नहीं सिर्फ बनाएंगे हम समझेंगे भी अब बताईए सबसे पहले मुझे मेरा बड़ा basic सा और बड़ा छोटा सा सवाल है जो stock है हमारे business के लिए assets है liability है हमने debtor account भी ऐसे ही बनाए था सोच के कि क्या है उसी तरीके से इसको बना लेंगे क्या आएगा आपका यहां particular particular यहां पर आएगा हमारा branch stock account ठीक है stock account देखिए आप stock हमारा क्या होता है assets होता है stock क्या होता है assets होता है बच्चे कह रहे हैं sir ठीक है assets sir question की PDF already आपके पास book है जो कि आप उसी book के ही question कर रहे हैं जो jrmoga book है तो हमारा stock assets है तो इसका इधर से शुरू होगा यानि इसका मैं सबसे पहले क्या पूछू हूँ आपसे तो आप बताना जवाब देना आप बताओ balance BD किदर होगा इसका टू में होगा बाइ में होगा balance BD टू में होगा क्योंकि यह assets है तो इसका होगा टू balance BD है ना balance CD किदर होगा बताओ बाइ मैं नीचे लिख देता हूँ buy balance अब यह balance CD और balance BD होगा किस चीज का stock का यहोगा stock बना रहे है तो यह होगा हमारा IP पे ठीक है ना मैं bracket में लिख रहा हूँ IP पे होगा यानि सर आई पी मैं अब समझाने की जुरत नहीं है जो पहले समझा था वही है ठीक है अब यह बढ़ेगा इस side से asset से तो बढ़ेगा किस side से और घटेगा किस side से बाइस से तो बढ़ाने का reason देख लेते हैं क्या क्या हो सकता है अब ध्यान से देखेगा बढ़ने का reason number one अगर मेरे पास समान आएगा यानि good cent good cent समान आएगा तो बढ़ेगा अगर हमारे पास समान आया good sent तो बढ़ेगा sir good sent और ये भी किस पे होगा sir IP पे और कब बढ़ सकता है हमारे stock बताओ डिमाग लगाओ logic कब बढ़ेगा हमारे stock अगर मैंने कोई return किया और वो return वापसी आ जाए तब भी बढ़ जाएगा यानि अब sales return होगा तो भी sales return मैंने customer को समान बेचा उसने वापसी कर दिया फिर बढ़ जाएगा है अब घटने का reason क्या है समान बेच दो तो घट जाएगा सर अब समान जब बेचेंगे तो घट जाएगा यानि sales अब बताओ कैसे समान बेचेंगे तो हमारे stock घट सकता है अगर नगत बेचेंगे तो घटेगा लिए नहींघटेगा अगर हमने 10 certificate हाँ हम बेच रहे हमारा तो नगत बेचे चाहे उधार बेचे दोनों में घटना है यहां पर इसलिए इसके नीचे जो सेल्स होगा वो दोनों आएगा यहां पर कौन कौन सासर साइड में रिटर नस चोंको यहां एकम और उवाड़ इसे रिटर रहा है लेकिन भ्रांच के लिए बना रहा है इसलिए और हमने गुट संड किया है ठीक है वे इस तरे को य Bene अब balance CD यहां तक समझ में आ रहा है सब कुछ अब क्या हो सकता है अगर आपका मान लेते loss हो गया loss किसी परकार का हो चाहे normal हो abnormal हो आपका stock तो घटे गई तो किदर लिखना चाहिए उसे बताओ buy side तो buy आपका चाहे normal loss हो या फिर क्या हो abnormal loss abnormal loss abnormal loss में क्या हो सकता है abnormal loss आपको सवाल में हलाकि घीवन होगा यह abnormal loss है लेकिन ऐसे हो जाए loss by theft loss by fire आपका यह preferred हो जाए या फिर आपका shortage भी आजाता है एक बार को यहां पे तो इस तरीकी के loss होगे spoilage हो जाए तो आपका यह loss क्या होगा हमारा abnormal होगा normal loss के लिए सवाल normal loss बोल देगा ठीक है यहां तक समझ में आ रहे है अब यहां पे examiner का अब देश से क्या रहेगा आप से ज़्यादा से ज़्यादा examiner का में मोटिव क्या रहने वाला है यह क्या हाँ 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 फ्री सेंपल में भी घट जाएगा फ्री सेंपल में भी घटेगा ठीक है ना हम फ्री सेंपल देंगे अगे निधन आ जाएगा अब मान लेते हैं कई vic आ ऐसा होता है ना हमारे पास दो ब्रांच है एक डेली ब्रांच एक यूपी ब्रांच और मुम्बई ब्रांच जो है वो एक्चो है और ये एक डेली का ब्रांच है और UP का भी एक तो मैं अगर आप से पूछू कि मुंबई और डेली के बीच में सफर फासला और UP और डेली के बीच में फासला तो किसके बीच में कम फासला है तो अगर माल लेते हैं UP के पास बहुत सारा स्टॉक पड़ा हुआ है और डेली ब्रांच के पास स्टॉक ही खतम हो गया तो head office न इंस्ट्रक्शन दे सकता है इसको कि भाई मेरे पास तो जाने में टाइम लगेगा तेरे पास पढ़ा हुआ एक काम कर दो फटा फट जा और तो डेली ब्रांच को मैं बना रहा हूँ अगर मुझे इंस्ट्रक्शन आ गया भीजने का तो मेरे स्टॉक क्या होगा कम होगा ज्यादा होगा तो मैं बाई साइट में लिखूँगा बाई ट्रांसफर तू अधर ब्रांच लिख देता हूँ समझ में आए बात अब मान लेते हैं कई बार स्टॉक ना यूपी में खतम हो गया और डेली में खूब सारा पड़ा हुआ है तो अब हेड अफिस किसको इंस्ट्रक्शन देगा बताओ डेली को देगा क्या बोलेगा किसको समान दे दो तो अब जब यूपी का मैं अपने लिए बना रहा हूँ यूपी के लिए इंस्ट्रक्शन मिला तो किधर लिखेंगे टू साइड में लिखेंगे न क्या लिखेंगे टू गुट्स रिसीव हो गया प्रॉम अधर ब्रांच हम सिरिफ लिखेंगे गुट्स आप इन सब्दों देखो आप अगर रटाफिकेशन मारोगे न तो नहीं कर सकते भाई आप लॉजिक को पकड़ो जब सवाल गीवन होगा और आपको पता है स्टॉक अकाउंट बनाना है तो वो कैसे भी घुमा फिरा के आपसे सवाल बोल दे कैसे भी घुमा फिरा के आपको कुछ भी बोल दे आपको पता है भाई ये बोल रहा है इसका मतलब हमारे पास स्टॉक जा रहा है तो कुछ भी हो जाएगा तो बाई में अगर आ रहा है हमारे पास स्टॉक जाएगा कहीं से भी आए तो कहाएगा तू साइड में, समझ रहे हैं बात अब कई बार ऐसा होता है न कि जब हम समान को भेजते हैं न जैसे माल लो यहाँ पर समान है और हमने समान भेजना चालू किया और मैंने दो ट्रक भेजे समान ठीक है न समान इतना ज़्यादा था दो ट्रक भेजा हैड ओफिस ने मुझे कहा कि भाई इस ट्रक में पांच हजार का समान है इस ट्रक में दस हजार का समान है हैड ओफिस ने फोन किया भाई मैंने तिरको कितने का समान भेज दिया लेकिन मैं यहाँ पर नपता क्या करता हूँ वही आइटम लिखता हूँ जो मैं receive करना तो जब ट्रक आने लगा तो मैंने भूला भी है ट्रक आजाओ कितने का समान आ रहा है तो एक ट्रक न अभी आई नहीं पाया उसका मान लेते हैं ट्रक खराब होगे रास्ते में पंचर होगे नहीं आ पाया अभी एक ही ट्रक आए तो मैं यहाँ पे जो good cent में लिखूँगा न वो कितना लिखूँगा बताओ good cent में सरफ लिखूँगा 10,000 एक तो यह तरीका है भी यह 10,000 का माला आए तो 10 लिखूँगा मैं दूसरा तरीका एक और यह है कि भी यह माल तो आई जाएगा न माल जाएगा कहाँ ट्रक खराब हो गया पंचर हो गया तो ऐसा थोड़ी हो बापसी चला जाएगा वो तो हम यहाँ पे जो लिखेंगे good cent में वो कितना लिखेंगे 15,000 good cent में कितना लिखेंगे 15,000 समझना बात को कि वहां से भीछा कितने दो ट्रक 15,000 लेकिन में पास आई कितने ट्रक 10,5 तो नहीं आया जब मैं closing stock निकालने गया तो closing stock मैंने यहाँ पे निकाल के लिखा है closing stock निकालने गया तो closing stock मैंने लिख दिया यहाँ पे 8,000 और जो समान में पास था जो material मेरे पास था पड़ा हुआ closing stock इसी में से तो ढूंड के गिन के लिखूंगा मैं इतने सारे stock तो जितने बिगगे उसमें से जो यहां लिख दिया ठीक है क्या जो समान रास्ते में उसको मैं गिन पाऊंगा नहीं गिन पाऊंगा ट्रक आई नहीं राभी तक साल का end हो गया इसका मतलब भाईया आज नहीं तो कल आ जाएगा समझ में तो अब यह closing stock सर गलत है क्योंकि law rule यह कहता है कि अगर आपने इधर 15,000 रुपे का समान दिखा और यह 8,000 रुपे च्छाट के निकाला नहीं वो 10,000 के समान में से 8,000 रुपे च्छाट के निकाला है क्योंकि जो समान आपके पास पड़ा हुआ है उसी में से तो गिंती से निकाला आपने closing stock क्योंकि आपके पास कितना है 10 10 में से 2 ही विका तो उसमें से निकाल नुकॉल के बूला 8 पच गिया है जबकि आपको चाट के closing stock किसमें से calculate करना चीए था इसका मतलब सर 5,000 रुपे इसमें और जूड जाना चीए अगर 5,000 रुपे मैंने इसके अंदर add कर दिया तो मतलब है 5,000, 13,000 रुपे का आपका stock go down में है इसका थोड़ा सा अलग accounting treatment करा गया बोला गया भाईया जो आपके पास go down में उसको तो balance bd में लेखिए और जो go down में नहीं है उसको लिख दीजिए goods in transit क्या बोला गया goods in transit का मतलब होता है रस्ता समझ में आई बात आपको तो यहाँ पर क्या लिखेंगे हम goods in transit बिलकुल आएगा question अरे भेजा 30 तारिक को था मार्च में हाँ तो 30 तारिक को भेजा तो हो नहीं सकता कि एक साल एक दिन बाद आजाए है हो सकते हैं है कि समझे रहे ना 30 मार्च को समाना आया ठीक है 30 मार्च को जट से यहाँ लिख दिया उसको आने में दो दिन है अगला साल आ गया हमें तो closing बनाना ही है ना तो हम लिखेंगे निए goods in transit आप 365 दिन मतलो के ट्रक फसा हुआ है पंचरी है भी वो दिमाग से निकाल दो ऐसा situation आ जाता है ठीक है ठीक है तो यहाँ balance cd लिखा समझ में आ रहा है यहाँ पर क्या लिखा मैंने goods in transit इसको थोड़ा साफ साफ लिख देता हूँ goods in transit closing stock जो होगा ना जो balance cd होगा वो तो closing stock का होगा और एक होगा goods in transit goods in transit ठीक है ना एक होगा goods in transit बताइए कोई दिक्त समझ में आ रहा है ऐसा लेकिन अगर मान लो इधर हमने 10 लिखा इधर अगर हमने 10 लिखा तो goods in transit लिखेंगे नहीं लिखेंगे क्योंकि 10 ही या 10 ही के हिसाब से चल रहे हो आप goods in transit इसलिए इधर 15 और इधर 10 के हिसाब से closing तो लिखते है ठीक है ना और बाकिया आपको जब भी goods in transit होगा तो इधर फरक नहीं पड़ेगा इधर ही लिखना होगा अब ये सारा करने के बाद अब हमें loading लिखना है इसलिए क्या abnormal loss है तो इसदर आ जाएगा हाँ माल खराब होने का मतलब आपका माल गया गया आपका माल बरबाद हो गया stock कम हो गया तो किदर आएगा बाइस है अब ऐसा भी हो सकता हम किसी को भेज दे और वो रस्ते में लटक गया हमें क्या मतलब वो एंट्री करेगा ना goods in transit का हम तो इधर लिख देंगे भाई मैंने आपको माल भेज दिया समझना बात को मैंने आपको माल क्या करा भेज दिया मैंने भेज दिया अब मैंने भेज दिया तो मैं तो बाइसाइड में लिख दूँगा goods transfer to this अब वो बोल रहा है यार आए नहीं मैंने तू एंट्री करनी आए तो मेरे को क्या ले ना देना गुर्थिन ट्रांजिट की कोन एंट्री करेगा, वो करेगा है मैं करूँगा, वह और हम अकासिंग अपनी कर रहे हैं, तो हमें मतलब भी नी अपनी प्रांजिट होगा, कोई लिए न देना नहीं, अर लेते टांजिट होगा, तब एंट्री आ जाएगा, सम्झें बाताओ, दो चीजे हैं, बताइए कोई दिक्कत, बताइए जितने बच्चे लाइब में किसी को कोई दिक्कत, यानि भेजते टाइम पे होगा तो हमारे कोई मतलब नहीं है, और लेते टाइम पे पूरा आ जागा, ठीक है न, अब लोडिंग की बात करें, तो सर लोडिंग किस-किस पे निकलेगा, लोडिंग की बात करें, तो लोडिंग किस-किस पे निकलेगा, यानि सर इन दोनों को छोड़ कर, सम पे, एक इस पे और एक सेल्स रिटन को छोड़ कर, नहीं, इनफेक्ट सेल्स रिटन पे भी निकलेगा, क्योंकि सेलिंग प्राइज, अब लोडिंग निकाले मैं इधर लिख रहा हूं loading और वो जो percentage सिखाया था ना वो काम आएगा loading के अंदर क्या क्या आ सकता है return पे loading और किस पे आ सकता है आपका मैंने थोड़ा सा mistake में गलत चला गया loading यहां नहीं लिखेंगे कहीं और लेकिजा के लिखेंगे आपको बस पता होना अच्छे किस किस पे loading निकलेगा यानि बड़ी सीधी से बात है सर इसके उपर भी loading निकलेगा इसके उपर भी loading निकलेगा इसके उपर भी loading निकलेगा नॉर्मल लॉस पे लोडिंग नहीं निकलता है, एबनॉर्मल पे लोडिंग निकलेगा, ट्रांसफर के उपर भी लोडिंग निकलेगा, और क्लोजिंग स्टॉक के उपर भी लोडिंग निकलेगा, समझ महीं बात, पर इन लोडिंग को न हम यहां नहीं रखेंगे, पहले क्य सीडी मतलब यह तो है न सीडी सीडी तो वर्ड है इसके अंदर तो यह content है ठीक है ना बीडी स्टॉक ही हो तो ठीक है ना अब पहले जैसे की depreciation के लिए एक अलग account बना लेते थे सेम ऐसे यहां पर भी अलग account बना लेंगे उस account का नाम क्या होगा सर branch adjustment उस account का नाम क्या रखें ठीक है चलिए branch adjustment इधर बनाते हैं और कई लोग ना इसे branch adjustment को मैं बता देता हूँ इसको बोलते हैं branch adjustment और कई लोग ब्रांच अड़्जस्मेंट को ना बोल देते हैं trading and profit and loss account खीक है ना कई वार सवाल में आएगा पिरपेश्चावाइगा लोड़ देते हैं और कि लोड़ बनेगी तो यहां तक इसके नीचे का इसका रहेगा यहां मान लेते हैं ट्रेडिंग और नीचे पी एंडल आई सच कुछ हो गया ना दो इससे में बाठ दिया उपर वाले हिससे में शिफ लोडिंग का का मोगा जैसे इधर का स्टाउक है तू में तो इधर आएका By में By Loading किस पे सर Opening Stock पे संजहे रहे हैं और किस पे आएका By Loading Goods Goods Sends पे और किस पे आएका By Loading sales return by loading goods मैं short form लिख रहा हूँ ठीक है ना समझ में तो आई जाएगा अब इधर भी loading लिखना है इधर इसका लिखेंगे किस-किस का आएगा इधर to loading return अब देखना normal loss पर loading नहीं निकालते हैं मैंने टिक नहीं किया ना normal loss full दिखाते हैं to normal loss as it is यहां उतार देते हैं यानि मैं एक बात बोलू ना तो normal loss पर 100% loading बोल सकते हैं हाँ पूरा मतलब 100 रुपे का है ना पूरे 100 रुपे ऐसा नहीं है कि 100 है तो उसका 20% profit रहे तो सिर्फ 20% बीस लिखेंगा नहीं पूरे 100 तो जो यहां normal loss होगा abnormal loss इधर लिखतेंगे to loading किसका ABL लिख रहा हूँ ठीक है अब मैं मान लेता हूँ 1000 रुपे का समान था इसके उपर profit रखता हूँ मैं 20% का ठीक है loading बताईए कितना होगा 1000 का समान 20% का profit margin है loading बताईए कितना होगा कौन बताएगा loading होगा बड़ी सीजी सी बात है मैंने 1000 पर 20% रखता हूँ तो 200 रुपे वो आप उस पर मत जाईए confusion मत होईए कि 25 निकालेंगे 20 निकालेंगे ठीक है कितना निकालेंगे 200 अब मैं अगर इसमें पूछू हाँ मैंने डिरेक्ट बता दिया अगर मैंने कहा 1000 पर 20% यानि 200 हमें बड़ा सिंपल सा एक सवाल पूछता हूँ कि बताइए इसमें profit का हिस्सा कितना है 200 क्योंकि loading को ही तो profit बोलते है अब cost का हिस्सा कितना है 800 तो यहाँ पे ऐसे सवाल का कितना आएगा सर 200 और जो उसका cost होगा वो भी तो नुकसान है वो पी हेंडल में चले जाएगा abnormal 200 उपर 800 नीचे मैं example में ले लूँ यानि नुकसान तो पूरा ही हो गया नुकसान होने से stock तो खतम ही हो गया अब profit का थोड़ी नुकसान हो जाएगा आपका नुकसान तो हमें इसा goods का होगा तो जो goods का नुकसान होगा उसे पी हेंडल यानि यहां भेज देंगे और जो cost profit वाला हिस्सा उपर चला जाएगा ताकि हम इससे actual profit निकाल साएगा समझ रहे हो अब इसके बाद क्या है सर transfer to branch इस पे भी loading निकाल लो transfer सर और क्या होने वाला है balance CD पे भी to loading closing पे ठीक है न इसके बाद यहां दो समभावना ही बन गई सर दो समभावना ही कौन सी बन गई या तो gross profit ठीक है न तो मैं मानके चलता हूँ जादा से जादा तो GP आता है तो gross profit अगर आया है तो इधर लिख देंगे 2 GP 2 GP बिल्कुल वही है और इसका GP किदर आ जाएगा buy GP अब यहां सारे खर्चे आ जाएगे सारे अब चाहे discount on debtor हो अब यहां पे आएगा यानि total खर्चा आ जाएगे पहले हमारा opening और closing debtor था तो adjustment लग जाता था बीच का खर्चा लेकिन अब अब चाहे भी आब branch खर्चा करे head office खर्चा करे लेना देना नहीं है सारे खर्चे आएगे समझ रहे हो तो यहां पे सारे खर्चे क्या क्या हो सकते हैं सर discount bed debts और क्या हो सकता है हमारा salary general expense other expense सब आ गया ज्यादा लंबा खीच के क्या कर आपको पता ही है कि salary आज गया आपका office expense आ गया water below हो गया चाहे पेपर का खर्चा हो गया stationary का हो गया सब आ जाएगा अब कई बार abnormal loss insurance company हमें पैसे दे देता है claim तो उसे लिए वह हमारे लिए income है जैसे मान लेते हाजार का समान जला abnormal loss वा मैंने insurance करा रहा तो इंस्वरेंस कंपनी देगा न इंस्वरेंस कंपनी मैं 600 दूँआते रोको तो मैंने कोई बात में मेरा बन गया income और इस 600 को मैं पता है कहा दिखा दूँआ by side by insurance और यह बिल्कुल वैसे होगा जैसे आउट सेंडिंग में एड हो जाता था पुराना दे रखाया आउट सेंडिंग में दे रखाया तो क्या करेंगा अपने net profit यहाँ पर क्या निकल के आएगा net profit समझ रहे हो अब बाकी के account को समझो मैंने क्या बोला सर एक branch बनाएंगे यह बनाएंगे यह तो समझ रहा है क्या debtor account इसमें use हो रहा है सर हो रहा है पता हो debtor कहा यूज हो रहा है debtor का कुछ amount balance balance यूज हो रहा है कहीं यहां पर यह तो debtors निकलेगा credit sales कई बार तो अगर आपको credit sales दे दे मतलब ही नहीं debtor का कोई लेना देना नहीं debtor का समझ मैं आ गया इसके बाद मैंने बोला सर एक क्या बनावा petty expense petty expense कहा यूज हो रहा है अगर दे दे आपको current year का petty expense इस पर मैंने बाकी बोला था अलग से discuss करेंगे जौरत ही नहीं है इसके बाद एक मैंने बोला bank account तो sir bank account की जौरत पढ़ सकती है आपको cash sales निकालने के लिए तो अगर सारी जानकारी है तो branch account stock debtor system बस यही है इससे अलावा कुछ नहीं और बाकी के जो account बनेंगे इसकी help करने के लिए बनाया जाएगा पहले concept को thought को समझे आप समझ रहे हैं एक account क्या stock stock कितना असान है इधर से आएगा stock और इधर से निकल जाएगा बाकी इसमें से कोई हमेशा पता इसमें क्या निकलेगा answer में balance cd ही निकलेगा ज्यादा से ज्यादा और उसके बाद जितने भी इसधर की side है सभी के हम क्या करेंगे टू वाले का जितने भी loading है बाई में ले जाएंगे किस में प्रांच adjustment में और बाई वाले का कहा लिएंगे और वहां से निकलेगा GP और P handle में सारे खर्चे डाल के हम क्या निकाल लेंगे इवन तो अभी पहला सवाल किया था ना हमने तीसरा सवाल किया था वो as per debtor system किया था उसी को मैं इसी method से करूँ तो answer सेम रहेगा कोई फरक नहीं आएगा तो कई बार question भी ऐसा है आपके book में भी सवाल होगा कि verify also stock debtor system का question होगा वो कहता है verify also तो तो कहने का मतलब है भाई या stock debtor system से निकाल ले तू net profit और तेरा net profit निकल गया न तो एक बार debtor system से भी निकाल ले अगर match हो जाता तो verify हो गया सेम सवाल कोई तो हाँ दो बार करके पूछ लेता हूँ तो वो exam में तो नहीं आएगा इतना लंबा लेकिन book के अंदर ऐसा question आपको मिल सकते है even given भी है पहले बताईए सर अलग अलग बनाएंगे क्या सर इसे अलग अलग बनाएंगे या एक में ही अब बच्चे बोल रहे है सर इसे अलग अलग बनाएंगे या एक में ही बना दे आप एक में बना दीजिए कोई दिक्कत ने चलेगा अगर question specific कहता है कि trading बनाओ पी इंडल बनाओ तो इसका नाम trading कर देना और यहां line खीच ठीक है तो अभी एक सवाल हम करने नहीं जा रहे हम सवाल यहां पर बताना कहां जाएगा ठीक है ना एक question आपको दिखाऊंगा और आप बता देने कहां कहां जाएगा ठीक है या book दिखा तो book से पढ़ देता हूं में question आप निकालके देतो एक question branch debtor system वाला मेरे सामने ना मैं बोलता जाओंगा जितने बच्चे live में ना वो भी साथ के साथ जवाब देंगा चुप चाप नहीं बैठना और मैंने YouTube का link भी दे दिया है आपको मैं दुबारा share कर देता हूं कि भाई subscribe कर लो इसी पर आगे की notification मैं डालूँगा तो channel को subscribe कर लो पुराना channel हमारा hack हो चुका है जो बड़ी दुख की बात है देखो question number 10 है ठीक है तुरिफ आपने ये बताना है जाएगा कहाँ ठीक है अगर आपको ये चीज़े समझ में आ गई ना आप बता सकते हो जाएगा कहाँ question number 10 में कहता है ये question में कहता है आगरा head office surplus goods branch अलवर है उसमें भी है अलवर वाला हाँ अलवर वाला है या नहीं है है मैंने कराय हुआ है stock which branch आपका 66,000 है 66,000 है भाई और प्रोग्राम के अंदर 14 honors के अंदर 10 पुरानी बुक में 11 भी हो सकते है देख लिए आपके पास किताब है ठीक है किताब है आपके पास अब यहाँ पर गीवन है branch stock at invoice price 66,000 रुपे पढ़ दू इसको अभी हम सवाल नहीं कर रहें जस्त आपका knowledge test कर रहें कि कितना आपको समझ में आ रही है मेरी बाते तो पहला point given है stock balance on 1120 को यानि sir opening stock कहा जाएगा यह आपको जवाब पता है कैसे देना है आपका जवाब देना है sir यह जाएगा stock account के debit site ठीक है ना कहा stock account के debit site इसके बाद अगला point है debtor 1120 का debtor तो अब यह debtor account बनाना पड़ेगा मैंने हाला कि बनाया नहीं है ता आप समझ जाएगे यह debtor कहां जाएगा debtor account का इसके बाद देता है petty cash का balance 1120 का यह petty cash account के अंदर जाएगा यानि opening balance जिस account से related है वहाँ पहुशा देंगे कहता है goods received from head office कहां जाएगा यह goods received from head office कहां जाएगा branch के debit में जाएगा समझ में आ रहा है ना अंजली ने भी जवाब दे दिया है कहता है credit sales कहां जाएगा sorry goods return to HO कहां जाएगा branch stock branch account नहीं है branch stock बोलना है इसको branch stock के credit side return है ना credit sales कहां जाएगा sales return कहां जाएगा debit में जाएगा और debtor में भी जाएगा जयान रखना sales return debtor में आता है नहीं आता अभी करा था आता है न वहाँ भी जाएगा cash sales भी यहीं पर आ जाएगा stock account के credit side में allowances customer already adjusted discount P&L के debit में आ जाएगा ठीक है इस पर discuss करेंगे मैं यह नहीं कह रहा है कि आप यह question करिए मैं बोल रहा हूं कि question is type के हम देखेंगे cash receive from debtor कोई काम है क्या कहां जाता है cash receive from debtor debtor account में जाएगा यह discount allowed to debtor P&L में भी जाएगा और debtor में भी जाएगा expense petty cash salary salary यह सब दे रखाई यह P&L में चला जाएगा stock का balance दे दिया कि ना अच्छे सा समझ ले तो कोई भी question कर सकता है और जो बच्चा सिर्फ इसको उतार लेगा और उसके बाद question करके पड़ पड़ के लिखेगा आरे good receive इधा रहे यह इधा रहे तो नहीं कर पाएगा यानि इसके अंदर क्या है logic है simple यह stock account है इधर से बढ़ाना है इधर से घटाना है इसका loading उठाके हमें buy side करना है buy वाला loading उठाके two side करना है P&L में सारी खर्चे डालना है यही तो 4-5 बाते आपको अधरक नहीं है अगर यह चीज आपको समझ में आती है तो that's it आपका खतम हो जाएगा है इसके help करने के लिए कुछ account बन सकते है डेटर पेटिक एस बैंक और भी कुछ बनाना चाहिए तो बन सकता है debit side clear यहां तक तो हम कल सुभे 11 बजे class रख रहे हैं 11 बजे आली class के अंदर हम कम से कम 3 सवाल करेंगे इसके जिससे हमारा यह branch account खतम हो जाएगा बड़े-बड़े 3 सवाल देखेंगे कल हम और कितने question है total 32 इंटर department branch यह तो अभी नहीं करें departmental branch तो अलागी chapter से करेंगे तो sir सवाल है 28 तो कल 3 question करेंगे 3 question करने के बाद आपको 10-12 question दे दूँगा मैं homework के लिए जो कि आप करोगे और main चीज़ देखो मैं यहां पे मेहनत तो करी रापके paper बहुत पास आने वाले हैं आपको थोड़ा अपना भी effort लगाना है अपना भी दिमाग लगाना है आप से मैच कर गया और solution वहीं पर डला है तो छोड़ देना लेकिन आपने solution को देखके answer को टेप दिया लेकिन समझ में नहीं आए कि वह solution ऐसा क्यों लिखा गया था तब आपके लिए problem है वह चीज़े आप मेरे से पूछोगे वाटसप पर ठीक है ना समझ में आ रहे हैं तो फटा फट से इसको नोट कर लीजी आप जितने offline बच्चे हैं और online वाले भी बच्चे नोट कर लेंगे इनको वीडियो में